नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम पंकज, आप देख रहे हैं Pankaj Edutech. और दोस्तों एक सबसे बड़ा सवाल है मध्य प्रदेश police कांस्टेबल की भर्ती जो आई है। दोस्तों इसमें इस सिर्फ एक ही कमेंट आ रहे हैं कि Radio का Syllabus क्या है, ठीक है। तो दोस्तों Radio का Syllabus क्या है, कौन-कौन लोग Radio का फॉर्म फिल कर सकते हैं, तो उन लोगों के लिए बिल्कुल ये उनके लिए वीडियो है, कंप्लीट वीडियो है। अभी से ही दोस्तों अगर वीडियो को लाइक कर दो और कमेंट कर दो, और दोस्तों अगर चैनल पे आप नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, ठीक है, जिससे कि मैं इस तरह से वीडियो बनाता रहूँ, आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो दोस्तों मैं इस वीडियो में बताऊंगा आपको कि अगर आप र-, मध्य प्रदेश police Constable Radio के लिए अप्लाई करते हैं तो आप, आपकी एलिजिबिलिटी क्या है, आपका क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए, ठीक है, आपका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए, ठीक है। दोस्तों मैं बात करता हूँ कि आपको ट्वेल्थ जो है ना, सबसे पहले ट्वेल्थ बारहवीं आपको पास होना बहुत ज़रूरी होता है। और साथ में दोस्तों मैं बिल्कुल सीरियल बाय सीरियल बताऊंगा, आप बिल्कुल सीरियल बाय ध्यान देना। सबसे पहले जो है आपको ट्वेल्थ पास करना होना होता है। इसके बाद दोस्तों आपको I T I, I T I पास करना होता है। इसका फ्रेंड्स आपको I T I के बाद आपको I T I में कौन-कौन से ब्रांच वाले अप-, अप्लाई कर सकते हैं, तो दोस्तों इलेक्ट्रॉनिक्स वाले कर सकते हैं अप्लाई, कंप्यूटर वाले अप्लाई कर सकते हैं, इंस्ट्रूमेंट वाले और इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी वाले। और दोस्तों मैकेनिक है, Radio या टेलीविजन से आपने अगर मैकेनिक का कोर्स किया है I T I में, ठीक है, तो आप एलिजिबल हैं। ये दोस्तों था I T I के लिए, ठीक है। अगर आपने ट्वेल्थ पास किया है साथ में I T I किया है तो ये Radio की वैकेंसी आपके लिए है, आप अप्लाई कर सकते हो। अब बात करते हैं दोस्तों सेकंड क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए। सेकंड सॉरी सेकंड नहीं, इसके बदले अगर इतना आपके पास नहीं है, अगर आपने डिप्लोमा किया है तो आपके पास जो है ट्वेल्थ प्लस डिप्लोमा होना चाहिए, थ्री वर्षीय डिप्लोमा, थ्री, ठीक है। तो डिप्लोमा में कौन कौन सी ब्रांच होनी चाहिए, तो दोस्तों इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स, इलेक्ट्रॉनिक्स और टेलीकॉम, टेलीकम्युनिकेशन, इंस्ट्रूमेंटेशन और दोस्तों कंप्यूटर साइंस, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी। ये दोस्तों आपके पास थ्री ईयर डिप्लोमा अगर आपके पास है ना तो उसमें ये ब्रांच होनी चाहिए, तो आप जो है Radio के लिए अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों Radio जो है ना एक Technical पोस्ट होता है, जिसके लिए Technical आपके पास कोई डिप्लोमा या फिर डिग्री होनी चाहिए। तो ये जब मैंने बताया अभी I T I बताया और डिप्लोमा बताया ट्वेल्थ के साथ। और जो थर्ड है दोस्तों, ट्वेल्थ के साथ आपने अगर ग्रेजुएशन बीटेक किया हुआ है ना, बीई किया हुआ है, तो बी टी, बी ई दोस्तों उसमें भी कुछ ब्रांच जो है ना स्पेसिफाइज हैं, जैसे कि, जैसे कि दोस्तों यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक्स हो गया, इलेक्ट्रिकल हो गया, engineering, electronics engineering, information, information technical, ठीक है, और कंप्यूटर साइंस। तो दोस्तों आप लोग एलिजिबल हैं Radio के पोस्ट के लिए। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने तीन तरह की जो है, क्वालिफिकेशन बताया। सबसे पहले ट्वेल्थ और आईटीआई, और सेकंड दोस्तों twelfth plus three year diploma, Technical डिप्लोमा, और थर्ड दोस्तों ट्वेल्थ प्लस बीटेक, और तीनों का हमने अलग-अलग ब्रांच बता दिया। तो दोस्तों अगर आपके पास इतने सारे क्वालिफिकेशन हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। अदरवाइज आप इसके बारे में सोच भी नहीं सकते, क्योंकि बाकी जो है कांस्टेबल है पोस्ट, उसके लिए आप अप्लाई कर सकते हो। आ, दोस्तों इसमें आ, फॉर्म आ, किस तरह के क्वेश्चन आएंगे दोस्तों, आपको कंप्यूटर का नॉलेज होना बहुत ज़रूरी होता है। बहुत सारे क्वेश्चन होते हैं दोस्तों, कंप्यूटर से आएंगे और Technical आएंगे, ठीक है। तो आपको इस तरह से तैयारी करनी है कि आपका एग्ज़ाम क्रैक हो जाए, ठीक है दोस्तों। मैं इस तरह से वीडियो बनाता रहता हूँ। अगर अभी तक फिर भी आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते, बेल आइकन को प्रेस कर सकते हैं, ठीक है, ताकि वीडियो इस तरह से आपको मिल सके नोटिफिकेशन के द्वारा। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं किसी अगले वीडियो में। नमस्कार।